Good morning all of you. हम आज चैप्टर थर्टीन शुरू करने जा रहे हैं class 10th का, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन करेंगे पहले। क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया है, दो क्यूब हैं, दोनों का वॉल्यूम 64 सेंटीमीटर क्यूब है, उनको एंड टू एंड जोड़ा हुआ है। तो जब उनका वॉल्यूम दिया है, क्यूब का वॉल्यूम, सबसे पहले हमें क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब, जो जो बोलता जा रहा है वो वो लिखते चले जाते हैं। वॉल्यूम ऑफ क्यूब यानी क्यूब का आयतन, वॉल्यूम मतलब आयतन, ठीक है। क्वेश्चन में दिया क्या था, वॉल्यूम ऑफ क्यूब यानी घन का आयतन कितना दिया हुआ है आपका, कितना दिया है, 64 सेंटीमीटर क्यूब। क्या दिया है, सेंटीमीटर क्यूब। अब एक बात बताओ, वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता क्या है, ए क्यूब यानी लेंथ का क्यूब, या आप लिख सकते हो एज का क्यूब, ए क्यूब किसके बराबर है, 64 के। ए क्यूब जब निकालते हैं यानी 64 को किसकी उसमें रखना पड़ेगा, क्यूब की टर्म में रखना पड़ेगा। रखो क्यूब की टर्म में, 64, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। तो A cube is equal to four का क्यूब। तो ए की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई बेटा, 4 सेंटीमीटर। क्या वैल्यू आ गई, 4 सेंटीमीटर। देखो दोबारा बता देती हूँ, क्वेश्चन दिया है दो क्यूब हैं जिसका वॉल्यूम 64 सेंटीमीटर क्यूब है, इन दोनों को क्या किया हुआ है, जोड़ा हुआ है एंड टू एंड, ठीक है। उसका आपको क्या निकालना है, सरफेस एरिया निकालना है। अब ये देखो, अब हमें पता चला कि जो उसकी साइड आई कितनी आई, 4 सेंटीमीटर। तो जब दोनों को जोड़ा है, ऐसे जोड़ा हुआ है, तो 4 इसकी और 4 इसकी कितनी हो गई, 4 4 8। तो उसकी लेंथ कितनी हो गई, 8 सेंटीमीटर। लेकिन जो हाइट है और ब्रेथ है, जो ब्रेथ है और हाइट है वो तो कितनी रही, 4 सेंटीमीटर ही रही, क्योंकि वो एक एंड से जुड़ा है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, लेंथ ब्रेथ हाइट लिख लो, एरिया निकालना है। एरिया निकालने के लिए हमें क्या चाहिएगा, तीनों चीज़ें चाहिएंगी, लेंथ ब्रेथ हाइट। तो लिख लेते हैं क्यूब की। अब ये किस फॉर्म में बदल गया, क्यूबॉइड की शेप में। किस शेप में चला गया, क्यूबॉइड की शेप में। क्यूबॉइड की लेंथ कितनी हुई, 8 सेंटीमीटर, ब्रेथ 4 सेंटीमीटर और हाइट कितनी हो गई, 4 सेंटीमीटर। आपको क्या निकालना है, surface area. Surface area formula क्या होता है, Two into L B plus B H plus H L. समझ में आया? ठीक है, two into L B plus B H into H L, ये आपका फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर दो। टू इंटू एल की वैल्यू एट, ठीक है ना, एल की वैल्यू एट, ब्रेथ की फोर प्लस फिर ब्रेथ की फोर, हाइट की भी फोर है, प्लस हाइट फोर है, लेंथ, लेंथ कितनी है आपकी, एच की फोर, ठीक है, कितनी फोर और लेंथ एट। को सॉल्व कर लेते हैं। टू इंटू आठ चौका बत्तीस, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, एट फोर ज़ा थर्टी टू, ठीक है। इन सबको ऐड किया तो कितना आएगा, टू इंटू छः और दो आठ और दो दस, तीन एक चार पाँच और तीन आठ, एट्टी। यानी कि एट्टी को टू से मल्टीप्लाई किया तो कितना आएगा, ज़ीरो टू एट ज़ा सिक्सटीन, यानी कितना आएगा one six zero centimetre square. ये आपका क्या आ जाएगा बेटा, आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, आंसर। समझ में आया, क्या आया आंसर, कितना आया आपका, वन सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आ गया। दोबारा बता देती हूँ क्वेश्चन में क्या दिया था। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है आपको, दो क्यूब हैं जिनकी वॉल्यूम 64 सेंटीमीटर क्यूब है, यानी दो घन हैं जिनका आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है। हमेशा आयतन क्यूब में होगा, उसका आपको क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो हमने दो क्यूब बनाए, दोनों को जोड़ा, तो वॉल्यूम दिया था 64 सेंटीमीटर क्यूब। तो क्यूब क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होती है, घन का आयतन ए क्यूब, तीन साइड्स का ए क्यूब यानी साइड्स का क्यूब। तो A cube is equal to sixty four को भी किस टर्म में लाना पड़ेगा, क्यूब की टर्म में लाना पड़ेगा। तो हमें पता है कि सिक्सटी फोर किसका क्यूब होता है, फोर का क्यूब होता है, फोर का क्यूब होता है। तो अगर ए क्यूब फोर क्यूब के इक्वल है तो ए की वैल्यू किसके इक्वल होगी, फोर के इक्वल होगी। फिर अब हमें ये पता है कि दो को जोड़ा हुआ है, दो क्यूब को। अब लेंथ तो दो को जोड़ोगे तो चार, एक क्यूब की लेंथ दूसरे की भी चार, दोनों मिलकर क्या बन गई, लेंथ क्या बन गई, आठ बन गई। हाइट चार ही रहेगी, ब्रेथ भी चार रहेगी। सरफेस एरिया का formula two into L B plus B H plus H L. फॉर्मूले में वैल्यू पुट करी एल बी एच की, इनको सॉल्व करने के बाद आपका वॉल्यूम कितना आ गया, 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ में आया? बहुत इजी क्वेश्चन था, वैल्यूज पुट करनी है, फॉर्मूला याद होना चाहिए बस, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, a vessel is in the form of hollow hemisphere mounted on a hollow cylinder. क्या है? सिलेंडर रखा हुआ है किस पे? एक हेमिस्फीयर पे, अर्ध गोले पे। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा, एक सिलेंडर की फॉर्म है जो किस पे रखी है? अर्ध गोले पर रखा हुआ है। ठीक है, फिर क्या बोल रहा है? The diameter of hemisphere, diameter कौन सा होता है? डायमीटर होता है बिल्कुल बीच में, डायमीटर जो ये होता है। हम इसको क्या करेंगे, इसको इससे मिला देंगे, ये क्या होता है? डायमीटर यानी व्यास। कितना दिया है? डी की वैल्यू क्या दी है? जो दिया है वो लिखते चले जाओ। फोर्टीन सेंटीमीटर किसका? हेमिस्फीयर का, हेमिस्फीयर। ठीक है, हमें क्या चाहिए होती है? मेन तो रेडियस चाहिए होती है, और रेडियस हमेशा क्या होती है? व्यास की आधी यानी डायमीटर की आधी। तो क्या करेंगे, फोर्टीन अपॉन टू यानी कि सेवन सेंटीमीटर। और क्या दिया है? टोटल हाइट, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या दी है? हाइट कितने सेंटीमीटर? थर्टीन सेंटीमीटर। अब एक बात बताओ, जब total height, total height vessel की कितनी है, लंबाई कितनी है? थर्टीन सेंटीमीटर। तो जब ये सात रेडियस, तो अगर मैं थर्टीन में से हाइट ऑफ, क्या लिखेंगे, हाइट ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर की हाइट भी तो पता होनी चाहिए ना। थर्टीन में से अगर मैं इस रेडियस को, रेडियस कितनी, सात सेंटीमीटर, सेवन को माइनस कर दूं तो कितना आएगा, सिक्स सेंटीमीटर। समझ में आया? सबसे पहले हमें फिगर को ही समझना ज़रूरी होता है। क्या दिया था आपको? आपको दिया था एक होलो सिलेंडर है, हेमिस्फीयर पे रखा हुआ है, सिलेंडर है, ये सिलेंडर है, ये किस पे रखा है? हेमिस्फीयर पे रखा है। इस टोटल वेसल, ये जो बर्तन है, इसकी लंबाई कितनी दी है? तेरह सेंटीमीटर दी है। हमें एक और चीज़ दी है कि ये जो नीचे अर्धगोला है, हेमिस्फीयर है, इसके डायमीटर दिया है चौदह। हमें डायमीटर नहीं चाहिए होता, हमें क्या चाहिएगा अभी फ़िलहाल? रेडियस चाहिएगी। ठीक है, जो जो दिया है वो वो लिखते जा रहे हैं। फिर जब ये रेडियस सात है तो टोटल लेंथ में से तेरह में से सात को घटा दूंगी, सात को घटा दूंगी तो क्या बचेगी? सिर्फ ऊपर ऊपर की लेंथ बचेगी। किसकी लेंथ बचेगी वो? सिर्फ आपके सिलेंडर की। सिलेंडर की लेंथ कितनी हो गई? Six centimetre.
हाइट ऑफ सिलेंडर। समझ में आया? फिर क्या करना है, अब क्वेश्चन में पूछा क्या है, फाइंड, क्वेश्चन में पूछा है find the inner surface area of a vessel. Inner surface area of a vessel यानी क्या क्या दो फिगर है आपके पास, एक तो सिलेंडर है तो यानी सिलेंडर का सरफेस एरिया और हेमिस्फीयर आधा अर्ध गोले का, बेलन का और अर्ध गोले का अंदर का सरफेस एरिया निकाल दूंगी तो टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा हमारे पास। तो अब फॉर्मूला लिखते हैं, जो जो उसने पूछा है वो लिख लेते हैं। ने पूछा है टोटल सरफेस एरिया, टोटल क्या पूछा है, टोटल सरफेस, सरफेस लिखो या इनर लिख लेते हैं, इनर बोला है तो उसने लिखो total inner surface area, inner surface area, अंदर का एरिया। अब दो चीज़ें हैं हमारे पास, एक तो क्या है सिलेंडर यानी inner surface area of cylinder plus किसका प्लस कर दें, inner surface area of area of क्या, दूसरा क्या है हेमिस्फीयर यानी कि अर्धगोला। ठीक है, तो inner surface area of cylinder क्या होता है, फॉर्मूला लिखते हैं two pi R H, area is equal to two pi R H plus क्या अर्धगोले का टू पाई आर स्क्वेयर. समझ में आ गई बात? तो ये किसका inner surface area of cylinder और ये किसका हेमिस्फीयर का। ठीक है, total inner surface area of cylinder plus in inner surface area of cylinder plus inner surface area of hemisphere. अब जो जो वैल्यूज़ आपके पास हैं, आर की वैल्यू है आपके पास, एच की भी वैल्यू है, एच किस में है, सिलेंडर में, तो सिलेंडर की एच की वैल्यू हमारी सिक्स आई थी, आर की वैल्यू क्या है सेवन सेंटीमीटर है, दोनों में आर की वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी, तो वैल्यूज़ पुट कर देते हैं टू पाई आर एच यानी टू पाई यूँ का यूँ रख लेते हैं, आर की वैल्यू सेवन, एच की वैल्यू सिक्स प्लस इसको भी कॉमन रख टू पाई लिख देते हैं, आर की वैल्यू सेवन मल्टीप्लाई सेवन।
ठीक है, क्या करेंगे, टू पाई कॉमन निकाल लेते हैं। यहाँ से सेवन मल्टीप्लाई सिक्स आ गया, प्लस यहाँ से सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन आ गया। ठीक है, फिर से कुछ कॉमन आ रहा है, देखो दोनों में से सेवन भी कॉमन आ रहा है, क्या आएगा फिर, यहाँ से लिख देते हैं हम टू पाई मल्टीप्लाई कर देते हैं सात छः बयालीस प्लस फोर्टी नाइन को, इनको ऐड किया तो क्या आया टू पाई नौ दो ग्यारह नौ इक्यानवे। फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा आपका, मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या आया, ये क्या था आपका two pi into ninety one, आपका था टू पाई, लिखो two pi into ninety one, multiply करोगे तो नाइन्टी वन से टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, मल्टीप्लाई पाई तो वन एट्टी टू पाई की वैल्यू कितनी है twenty two upon seven, seven two जा फोर्टीन, बच के चार, सात छः बयालीस, twenty six into twenty two multiply कर दो, ट्वेंटी सिक्स की ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू, दो छः बारह चार पाँच, दो छः बारह पाँच सात, फाइव सेवेंटी टू, तो five seventy two centimetre cube square, sorry area पूछा है तो यहाँ स्क्वायर लग जाएगा। समझ में आया? ये आपका टोटल बर्तन का इनर सरफेस एरिया आ गया। समझ में आ गया होगा, ये आपका आंसर है। तो दोबारा देख लेते हैं एक बार क्वेश्चन में क्या क्या दिया था। क्वेश्चन दिया था, क्वेश्चन आपका दिया हुआ था कि एक वेसल है जो अर्ध गोले पे रखा है, एक बेलन हेमिस्फीयर पे सिलेंडर रखा हुआ है। हेमिस्फीयर का डायमीटर 14 दिया है, रेडियस हमने निकाल ली, रेडियस हमेशा डायमीटर की आधी होती है। टोटल हाइट दी थी वेसल की यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी, 13 सेंटीमीटर। हमें ये पता है कि जो हेमिस्फीयर है उसकी रेडियस 7 है, ठीक है। तो हमने क्या निकाल दी, height of cylinder. Height of cylinder कितनी आ गई आपकी, 6 सेंटीमीटर। फिर टोटल इनर सरफेस एरिया पूछा उसने क्वेश्चन में। टोटल इनर सरफेस एरिया भाई दो है हमारे पास, inner surface area of cylinder plus inner surface area of hemisphere, दोनों को निकाल कर अगर मैं ऐड कर दूं तो टोटल आपका इनर सरफेस एरिया, एरिया आ जाएगा वेसल का। एरिया ऑफ क्या होगा ये वेसल।
ठीक है, जो भी बर्तन है आपका। तो जो inner surface area of cylinder होता है टू पाई आर एच होता है, और जो हेमिस्फीयर होता है two pi r square. H की वैल्यू पुट कर दी, आर की वैल्यू पुट कर दी, इधर से आर आर की वैल्यू पुट कर दी, तो सॉल्व करने के बाद two pi into ninety one आ गया। इनको सॉल्व किया तो आपका वन एटी टू पाई आ गया, ठीक है। फिर वन एटी टू पाई को पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है, वैल्यू पुट करी, काटा, ट्वेंटी सिक्स को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई किया, आपका क्या आ गया फाइव सेवेंटी टू। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। ठीक है बेटा, बहुत इजी क्वेश्चन है, ऐसे ही करना है इस क्वेश्चन को।